है। आज हम लोग देखने जा रहे हैं राज्य की विभिन्न योजना ऑब्जेक्टिव टाइप में, और इसी प्रकार के लगातार वीडियो मिलता रहे इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। ये बिना देरी के वीडियो प्रारंभ करते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप में पहला प्रश्न है, कुपोषण के स्तर में कमी लाने के लिए पोषण अभियान की शुरुआत कब और कहां किया गया था? तो कुपोषण के स्तर में कमी लाने के लिए शुरुआत किया गया था, तो कहां शुरुआत किया गया था आइए देखते हैं। तो इसका पहला ऑप्शन दिख रहा है आपको कौन सा, 8 मार्च 2018 झुंझुन राजस्थान में ये प्रारंभ किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, पोषण अभियान का वर्तमान स्वरूप किस नाम से जाना जाता है? तो पोषण अभियान का वर्तमान स्वरूप किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपका सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण 2.0, मतलब 2.0 के नाम से जाना जाता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिएगा, पुनर्गठित पोषण अभियान में निम्नलिखित में से कौन सी योजना सम्मिलित नहीं की गई है? तो इसमें सम्मिलित नहीं किया गया है सुचिता योजना को, बाकी सबको सम्मिलित किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिएगा, पोषण अभियान को किस दिवस पुनर्गठित कर नवीन स्वरूप दिया गया? तो पोषण अभियान को किस दिवस है ना, मतलब कौन से तारीख को, तो इसको शुरू किया गया था, मतलब पुनर्गठित किया गया था 1 अगस्त 2022 को। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, पोषण अभियान के अंतर्गत लक्ष्य प्राप्ति के लिए जाने पर किए जाने पर प्रति माह आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो इसका राशि प्रदान की जाती है पाँच सौ रुपये कार्यकर्ता को और दो सौ पचास रुपये सहायिका। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, कथन दिया गया है, पोषण अभियान के अंतर्गत पोषण ट्रैकर ऐप मोबाइल फोन आधारित एप्लीकेशन तैयार किया गया है जो आंगनबाड़ी केंद्र की योजनाओं को डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। दूसरा कथन दिया गया है, यह ऐप आंगनबाड़ी केंद्र स्तर पर संधारित विभिन्न पंजियों के स्थान पर डिजिटल रिकॉर्ड का कार्य कर रहा है। तो ये दोनों आपका सही है क्या? तो नहीं, केवल ये जो बी दिख रहा है, है ना, ये वाला ऑप्शन, दूसरा वाला बस ये सही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल बी कथन क्या है, सही है, मतलब दूसरा कथन सही है। इसके बाद अगला प्रश्न देखिएगा, पोषण अभियान के अंतर्गत संचालित टेक होम राशन में छः माह से तीन वर्ष की आयु के सामान्य बच्चों को कितने gram ready to eat food प्रतिदिन प्रदान किया जाता है? तो यह प्रदान किया जाता है दो सौ पच्चीस, सॉरी एक सौ पच्चीस ग्राम। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला प्रश्न हो जाएगा, पोषण अभियान के अंतर्गत, पोषण अभियान के अंतर्गत संचालित टेक होम राशन में छः माह से तीन वर्ष की आयु के गंभीर कुपोषित बच्चों को कितने gram ready to eat food प्रतिदिन प्रदान किया जाता है? तो इनको प्रदान किया जाता है कितना ग्राम? तो 200 ग्राम। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, किशोरी बालिकाओं के लिए पूरक पोषण आहार योजना में किन दो योजनाओं को सम्मिलित किया गया है? तो इनको सम्मिलित किया गया है सबल योजना और किशोरी शक्ति योजना को। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, प्रायोजित कार्यक्रम के अंतर्गत बच्चों को चिकित्सीय, शैक्षणिक एवं विकास संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु प्रति माह सहायता राशि प्रदान की जाती है। तो कितना सहायता राशि प्रदान की जाती है? तो इसमें प्रदान किया जाता है चार हजार रुपये। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिएगा, सबल योजना के अंतर्गत राज्य के कितने जिले को लक्षित किया गया है? तो ये लक्षित किया गया है दस जिलों को। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न हो जाएगा, सबल योजना के अंतर्गत सुमेलित नहीं है। तो सुमेलित कौन सा नहीं है? तो इसमें, इसमें देखिएगा कौन कौन सा सही है। तो सबल योजना राज्य के दस जिलों में लक्षित है, ये भी सही है। इस योजना के तहत बारह वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु की शाला त्यागी किशोरियों को पूरक पोषण आहार प्रदान करना है, ये भी सही है। और चौदह वर्ष, चौदह से अट्ठारह वर्ष की सभी किशोरी बालिकाओं को पूरक पोषण आहार दिया जाता है, ये गलत है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इस सुमेलित कौन सा नहीं है? तो इसमें देखिएगा, पहला किशोरी शक्ति योजना के अंतर्गत ग्यारह से तेरह वर्ष तक की किशोरी बालिकाओं को लाभान्वित किया जाता है, ये भी सही है। किशोरी शक्ति योजना राज्य के सत्ताईस जिलों में लागू है, ये भी सत्ताईस जिलों नहीं दस जिलों में भी पढ़े थे ना, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिएगा, राष्ट्रीय शिशु गृह योजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो ये शुभारंभ किया गया था एक जनवरी 2017 को। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, राष्ट्रीय शिशु गृह योजना का पूर्व नाम क्या था? पहले किस नाम से जाना जाता था? इसको जाना जाता था राजीव गांधी राष्ट्रीय क्रेच योजना का नाम। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, राष्ट्रीय शिशु गृह योजना के अंतर्गत शिशु गृह का निर्धारित शुल्क सुमेलित नहीं है, मतलब क्या सुमेलित नहीं किया गया है? तो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे परिवार को बीस रुपये प्रति माह, ये भी ठीक है। अगला देखिएगा, बारह सौ रुपये प्रति माह तक आय वाले परिवार को सौ रुपये प्रति माह, ये भी ठीक है, लेकिन बारह सौ रुपये प्रति माह से ऊपर तक आय वाले व्यक्ति को एक सौ पचास रुपये प्रति माह, ये गलत है आपका, है ना। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, बाल सक्षम नीति का संचालन किस अधिनियम के अंतर्गत किया जा रहा है? तो इसको किया जा रहा है किशोरी न्याय अधिनियम 2015 के अंतर्गत। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, मिशन शक्ति के अंतर्गत संचालित सखी अर्थात वन स्टॉप सेंटर का शुभारंभ केंद्र स्तर पर कब किया गया? तो केंद्र स्तर पर कब किया गया था? तो ये किया गया था 16 जुलाई 2015 को। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, एकीकृत महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम अंतर्गत महिलाओं की सुरक्षा एवं बचाव हेतु संशोधित मिशन शक्ति योजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो इसका शुभारंभ किया गया था 1 अप्रैल 2022 को। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, फास्टर केयर कार्यक्रम के अंतर्गत बच्चे की देखभाल के लिए उपयुक्त व्यक्ति संस्था को प्रति माह कितनी धनराशि वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? तो इनको वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है चार हजार। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो इसका शुभारंभ किया गया था 1 जनवरी 2017 को। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, केंद्र प्रवर्तित योजना प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के अंतर्गत जीवित संतान के लिए कितनी राशि प्रदान की जा रही है? तो ये की जा रही है पाँच हजार रुपये। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, मिशन शक्ति के अंतर्गत संचालित सखी निवास में अंशदान प्रतिशत केंद्र और राज्य का कितना कितना प्रतिशत है? तो केंद्र का है साठ प्रतिशत, राज्य का है चालीस प्रतिशत। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, उजियार कार्यक्रम का संचालन कितने जिला मुख्यालय में किया जा रहा है? तो उजियार कार्यक्रम का संचालन कितने जिलों में? तो पांच जिलों में किया जा रहा है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, छत्तीसगढ़ राज्य में सखी निवास किस स्थान पर संचालित नहीं है? तो ये संचालित नहीं है दुर्ग में, बाकी जगह है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, मिशन शक्ति के अंतर्गत सामर्थ्य उप योजना चलाई जा रही है जिसमें कौन सी योजना सम्मिलित किया गया है? तो इसमें सम्मिलित किया गया है किसको? प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना हब सखी निवास एवं शक्ति सदन किस छाता विधान योजना के अंतर्गत संचालित है? तो ये संचालित है आपका मिशन शक्ति उप योजना समर्थ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, एकीकृत बाल संरक्षण योजना को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसका एक और नाम है मिशन वात्सल्य। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, मिशन वात्सल्य के अंतर्गत संचालित बाल गृह की संख्या राज्य में कितनी है? तो अभी फिलहाल है छः। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला है, रेलवे चाइल्ड लाइन सेवाएं छत्तीसगढ़ राज्य के किन स्टेशनों में उपलब्ध कराई जा रही है? तो रायपुर और बिलासपुर में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, पोषण देखरेख कार्यक्रम के सुदृढ़ीकरण हेतु चलाए जा रहे उमंग कार्यक्रम राज्य के कितने जिलों में संचालित है? तो ये संचालित है दस जिलों में। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, राज्य में संचालित विशेष पहल के अंतर्गत कौन सा कार्यक्रम संचालित नहीं है? तो संचालित नहीं है आंचल योजना। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिएगा, पूर्व में संचालित कामकाजी महिलाओं के लिए हॉस्टल योजना वर्तमान में किस नाम से जानी जाती है? तो ये जानी जाती है सखी निवास के नाम से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, है ना। वीडियो क्वालिटी थोड़ा स्लो है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।